trading सीखते हैं एक बार फिर से आप सभी का हमारे चैनल Trader Deepa में बहुत बहुत स्वागत है। और आप सभी जानते हैं deepak wadhwa सर की स्ट्रैटेजी को चेक करते हुए हमें टोटल थर्टी डेज हो गए, कल ही हुए थे थर्टी डेज हमें इस स्ट्रैटेजी को चेक करते हुए, ठीक है। और इसे हमने एक्चुअल में इसे ट्रेड नहीं किया है, पहले हमने इसको थर्टी डेज चेक किया। अब थर्टी डेज के बाद देखेंगे कि फाइनली इस स्ट्रैटेजी का क्या रिजल्ट आया है थर्टी डेज के बाद, कि इस स्ट्रैटेजी से हम प्रॉफिट में हैं या फिर हम इसमें लॉस में है, ठीक है। अगर ये प्रॉफिटेबल स्ट्रैटेजी रहेगी तो ही हम इसमें एक्चुअल मनी लगाएंगे, नहीं तो हम यहाँ पे नहीं लगाएंगे। बात करें हम पाँच पाँच दिन लेकर लेके चलते हैं, फाइव फाइव डेज करके, फिर देखेंगे थर्टी डेज में हमें कितने प्रॉफिट या लॉस हुए हैं। तो हम देखेंगे फर्स्ट फाइव डेज में देखेंगे हमारा जो फर्स्ट डे था उसमें हमने ना तीन ट्रेड लिया था, हमें उस दिन तीन ट्रेड मिले थे। तीन ट्रेड में से देखेंगे दो ट्रेड में हमें प्रॉफिट हुआ था, प्लस सिक्सटी बनाया था, और एक ट्रेड में हमें माइनस थर्टी का लॉस हुआ था। यानी हम पहले दिन के ट्रेड में देखेंगे ना तो हम प्लस थर्टी के प्रॉफिट में क्लोज हुए। वीडियो चैनल पे है, जाके चेक कर सकते हैं। सेकेंड डे की बात करें तो सेकेंड डे भी हमें टोटल तीन ट्रेड मिले थे। तीन ट्रेड में से हम दो ट्रेड में सिक्सटी पॉइंट बनाए और एक ट्रेड में हमने माइनस थर्टी का लॉस किया और उस दिन भी हम थर्टी पॉइंट के प्रॉफिट में हुए, ठीक है। थर्ड डे की बात करें, थर्ड डे भी हमें तीन ट्रेड मिले थे, ठीक है। तीन ट्रेड में देखेंगे तो उस दिन भी हमने तीसरे दिन भी क्या किया था, दो ट्रेड में हमने साठ पॉइंट बनाया था और एक ट्रेड में हमने माइनस थर्टी किया था और तीसरे दिन भी हम थर्टी पॉइंट्स के प्रॉफिट में क्लोज हुए थे, ठीक है। फोर्थ डे सेम था, फोर्थ डे भी देखेंगे हमें तीन ट्रेड मिला था। तीन ट्रेड में से देखेंगे हमें दो ट्रेड में सिक्सटी पॉइंट का प्रॉफिट हुआ था, एक ट्रेड में माइनस थर्टी का लॉस हुआ था। तो यहाँ पे फोर्थ डे में भी हमने प्लस थर्टी का प्रॉफिट बनाया, ठीक है। और फिफ्थ डे में बात करें तो फिफ्थ डे हमें कोई भी ट्रेड नहीं मिला था, जीरो ट्रेड था, मतलब उस स्ट्रेटजी से हमें फिफ्थ डे में कोई ट्रेड नहीं मिला। तो जो हमारा पहला वीक था बहुत अच्छा निकला था और हम एक सौ बीस पॉइंट के प्रॉफिट में क्लोज हुए थे, ठीक। यहाँ पे हमने देखा जो स्टार्टिंग के पाँच दिन थे उसमें हमने एक सौ बीस पॉइंट बनाया, ये आप नोट कर लीजिए, ठीक है। फिर हम बात करेंगे नेक्स्ट फाइव डेज, तो जो दूसरा पहला हफ्ता हमारा बहुत अच्छा गया, हमने एक सौ बीस पॉइंट का प्रॉफिट बनाया था। अब बात करें हमने सिक्स्थ डे पे हमें कितने ट्रेड मिले थे, तो सिक्स्थ डे में हमें सिर्फ एक ही ट्रेड मिला था, ठीक है, और वहाँ पे हमें प्रॉफिट नहीं मिला था, हमें माइनस थर्टी का एक ट्रेड में लॉस हुआ था, ठीक है। तो हमने सिक्स्थ डे पे थर्टी पॉइंट का लॉस किया। सेवेंथ डे की बात करें तो सेवेंथ डे भी हमें तीन ट्रेड मिला। तीन ट्रेड में से देखेंगे तो हमें तीनों ट्रेड में सेवेंथ डे पे लॉस हुआ था, यानी हमने नाइन्टी पॉइंट का लॉस बनाया, ठीक है। तो यहाँ पे हमने नाइन्टी पॉइंट का सातवें दिन लॉस किया। आठवें दिन की बात करें, आठवें दिन भी हमने तीन ट्रेड मिला और आठवें दिन तीन ट्रेड में से देखेंगे दो ट्रेड में हमें प्रॉफिट हुआ था, प्लस सिक्सटी का प्रॉफिट हुआ और एक ट्रेड में हमें माइनस थर्टी का लॉस हुआ, ठीक है। तो यहाँ पे आठवें दिन की बात करें तो हम यहाँ पे प्लस थर्टी में क्लोज हुए, ठीक है, प्लस थर्टी में क्लोज हुए, ठीक है। बात करें नाइन्थ डे, नाइन्थ डे की, नाइन्थ डे पे हमें एक ट्रेड मिला था सिर्फ, और एक ट्रेड में से देखेंगे तो एक ट्रेड में हमें थर्टी पॉइंट का प्रॉफिट हुआ था, ठीक है। तो यहाँ पे नाइन्थ डे भी हम क्या हुए, प्लस थर्टी पे क्लोज हुए, ठीक है।
बात करें हम यहाँ पे टेंथ डे, टेंथ डे को हमें कितने ट्रेड मिले, तीन ट्रेड मिले, ठीक है। तीन ट्रेड में से देखेंगे दो ट्रेड में हमें साठ पॉइंट का प्रॉफिट हुआ और एक ट्रेड में हमें माइनस थर्टी का लॉस हुआ, ठीक है। तो फाइनली देखेंगे तो प्लस थर्टी में हम क्लोज हुए, ठीक है। तो बात करें नेक्स्ट मतलब इस पाँच दिन की, तो यहाँ पे हमने कितने पॉइंट का लॉस किया, 120 पॉइंट का लॉस किया यहाँ पे। उसके बाद हमने यहाँ पे 90 पॉइंट्स बनाए, ठीक है। यानी कि हमने पहले हफ्ते कितना बनाया था, 120 पॉइंट का प्रॉफिट बनाया। दूसरे हफ्ते में हमें दो दिन में 120 पॉइंट का जो प्रॉफिट था वो लॉस में कन्वर्ट हो गया। और यहाँ पे हम अभी देखेंगे तो 10 दिन में हम यहाँ पे 90 पॉइंट्स के प्रॉफिट में चल रहे हैं, ठीक है। अब फिर देखते हैं नेक्स्ट फाइव डेज हमने कितना प्रॉफिट या लॉस किया, ठीक है। तो यहाँ पे अभी तक हमने कितने दिन का चेक किया, दस दिन का। बात करें ग्यारहवें दिन की, ग्यारहवें दिन में भी हमें सेम तीन ट्रेड मिले थे। तीन ट्रेड में से देखेंगे एक ट्रेड में हमें प्लस थर्टी का प्रॉफिट हुआ था, दो ट्रेड में माइनस सिक्सटी का लॉस किया था। तो ग्यारहवें दिन में हम कितने में क्लोज हुए, माइनस थर्टी में, ठीक है। बारहवें दिन की बात करें तो बारहवें दिन हमें कितने ट्रेड मिले थे, तीन ट्रेड। इन सब की वीडियो आपको इस चैनल पे मिल जाएगी, तो जाके आप चेक कर सकते हैं। तो बारहवें दिन में हम देखेंगे हमें एक ट्रेड पे प्लस थर्टी का प्रॉफिट हुआ था और जो सेम टू सेम यहाँ पे माइनस सिक्सटी का लॉस हुआ था जो हमें ग्यारहवें दिन, ठीक है। तो बारहवें दिन भी हम माइनस थर्टी पे क्लोज हुए, ठीक है। बात करेंगे तेरहवें दिन, तो तेरहवें दिन में हमें कितने ट्रेड मिले, सेम ट्रेड मिले थे, तीन ट्रेड, ठीक है। तीन ट्रेड में से देखेंगे दो ट्रेड में हमें प्रॉफिट हुआ था और एक ट्रेड में हमें लॉस हुआ था, ठीक है। तो यहाँ पे हम देखेंगे तेरहवें दिन हम प्लस थर्टी पे क्लोज हुए, ठीक है। अब हम देखेंगे जो हमारा फोर्टीन्थ डे था, फोर्टीन्थ डे के दिन भी हमें कितने ट्रेड मिले थे, तीन ट्रेड मिले थे, ठीक है। तीन ट्रेड में से देखेंगे एक ट्रेड में हमें प्रॉफिट हुआ था प्लस थर्टी का, ठीक है, और दूसरे ट्रेड में हमें कितने पॉइंट का लॉस हुआ, सिक्सटी पॉइंट का। तो यहाँ पे देखेंगे हम फाइनली कितने लॉस में क्लोज हुए, माइनस थर्टी में, ठीक है। और पंद्रहवें दिन देखेंगे, पंद्रहवें दिन हमें कितने ट्रेड मिले, तो पंद्रहवें दिन हमें टोटल ट्रेड मिले थे तीन, ठीक है। और इसी बीच में एक दिन मैंने ट्रेड नहीं किया था, आई थिंक फिफ्थ मंडे के दिन नहीं किया था, ठीक है। तो वो थर्टी डेज़ की जगह ट्वेंटी नाइन्थ ही डे हो रहे हैं, तो ट्वेंटी नाइन्थ डे का ही मैं चेक करूँ क्योंकि एक दिन का वीडियो मैंने नहीं बनाया था। आई थिंक इसी बीच में मैंने मंडे का शायद से वीडियो नहीं बनाया था, तो वो यहाँ पे रह गया है, ठीक है। तो हम ऐसे ही चलिए पंद्रहवें दिन का देख लेते हैं। पंद्रहवें दिन के लिए देखेंगे तो यहाँ पे हमें कितने ट्रेड मिले थे, टोटल हमें तीन ट्रेड मिले थे, जिसमें से देखेंगे दो ट्रेड हमें दो ट्रेड में प्रॉफिट हुआ था और एक ट्रेड में देखेंगे माइनस थर्टी का लॉस हुआ था, ठीक है। तो यहाँ पे देखेंगे हम पंद्रहवें दिन पे प्लस थर्टी पे क्लोज हुए, ठीक है, प्लस थर्टी पे। तो यहाँ पे देखेंगे इस पाँच दिन में हमने कितने पॉइंट्स का प्रॉफिट या लॉस बनाया, तो देखोगे हमारे थर्टी वाले कितने हैं यहाँ पे, एक, ये दो और ये तीन, नब्बे पॉइंट का लॉस किया, प्रॉफिट वाले दो हैं, ठीक है। यानी कि हम इसमें माइनस थर्टी पे क्लोज हुए हैं, ठीक है। हम इसमें इस इन पाँच दिनों में माइनस थर्टी पे क्लोज हुए, ठीक है। अभी मैं ब्रोकरेज नहीं पकड़ रही हूँ, विदाउट ब्रोकरेज सिर्फ ट्रेड ट्रेड पकड़ रही हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे देखा पंद्रह दिन तक का चेक कर लिया। अब देखेंगे सोलहवें दिन हमारा कितना प्रॉफिट या लॉस हुआ था, ठीक है। तो हमारा कितने दिन का चेक करके हो गया, पंद्रहवें दिन का, ठीक है। अब सोलहवें दिन की अगर हम बात करें यहाँ पे, तो यहाँ पे हमारा कितना ट्रेड बना था, सोलहवें दिन भी हमें कितने ट्रेड मिले, तीन ट्रेड मिले। यहाँ पे तीन ट्रेड में से देखेंगे तो यहाँ पे हमारा जो एक ट्रेड प्रॉफिट में था और दो ट्रेड लॉस में था, यानी कि पहले ट्रेड में हमने थर्टी पॉइंट का प्रॉफिट बनाया और दूसरे ट्रेड में हमने माइनस सिक्सटी का लॉस किया, ठीक है। तो यहाँ पे भी देखेंगे हम कितने प्रो में क्लोज हुए, माइनस थर्टी में। और बात करें सत्रहवें दिन की, तो सत्रहवें दिन में भी हमें सेम ट्रेड मिला। ज़्यादातर क्या होता है इस स्टाइल से हमें ज़्यादातर तीन ट्रेड से भी ज़्यादा मिलते हैं, बट हम मैक्सिमम तीन ट्रेड ही लेते हैं, ठीक है। सेम यही ट्रेड मिला था, प्लस थर्टी का प्रॉफिट हुआ था, माइनस सिक्सटी का लॉस हुआ था, ठीक है। अब यहाँ पे देखेंगे कितने पॉइंट्स के माइनस थर्टी पे क्लोज हुए, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे फिर हमारा उन्नीसवें दिन कितने ट्रेड मिले, तो उन्नीसवें दिन भी सेम ट्रेड तीन ट्रेड मिले थे। तीन ट्रेड में से दो ट्रेड हमें प्रॉफिट में हुए थे, यानी कि प्लस सिक्सटी पे क्लोज हुए और एक ट्रेड में माइनस थर्टी का लॉस किया, ठीक है। तो यानी कि हम प्लस थर्टी पे क्लोज हुए, ठीक है। बात करें बीसवें दिन की, तो बीसवें दिन को भी हमारा तीन ट्रेड बना था, ठीक है। बीसवें दिन भी हमने तीन ट्रेड बनाया और तीन ट्रेड में से देखेंगे तो यहाँ पे हमें दो ट्रेड में प्रॉफिट हुआ प्लस सिक्सटी का और एक ट्रेड में माइनस थर्टी का लॉस हुआ, ठीक है। तो बीसवें दिन की भी बात करेंगे तो यहाँ पे हम कितने में क्लोज हुए हैं, यहाँ पे हम प्लस थर्टी में, ठीक है। तो यानी कि अभी तक देखेंगे इस दिन में चार दिन में दो दिन माइनस थर्टी माइनस थर्टी बनाया और दो दिन प्लस सिक्सटी बना, ठीक है, प्लस थर्टी थर्टी बना। बात करेंगे लास्ट में यहाँ पे ये सोलह सत्रह ये अठारहवा हो गया और ये उन्नीसवा और ये लास्ट में बीसवा, ठीक है। यहाँ पे नंबर मैंने गलत लिख दिया था। तो यहाँ पे देखेंगे उसके बाद हमें कितने ट्रेड मिले, तो यहाँ पे हमें बीस बीसवें दिन हमें टोटल दो ट्रेड मिले थे, ठीक है। तीन ट्रेड नहीं मिले थे, दो ट्रेड मिले थे और दोनों ट्रेड में हमें प्रॉफिट हुआ था। तो यहाँ पे हम प्लस सिक्सटी पे क्लोज हुए थे बीसवें दिन, ठीक है। तो यहाँ पे देखा हमने कितना प्रॉफिट बनाया इस वी, इस वीक में देखेंगे, मतलब कि इन पाँच दिन में देखेंगे तो यहाँ पे हमने तीस और तीस और ये साठ, एक सौ बीस पॉइंट बनाए और साठ पॉइंट का हमने लॉस किया था, ठीक है। तो यहाँ पे देखेंगे तो हमने साठ पॉइंट का लॉस किया, एक सौ बीस पॉइंट बनाया, यानी कि साठ पॉइंट के हम प्रॉफिट में क्लोज हुए हैं, ठीक है। और अभी तक हमें टोटल ट्रेड करते हुए बीस दिन हो गए। अब दस दिन का हमें और चेक करना है। तो यहाँ पे हम अब बात करेंगे इक्कीसवें दिन, यानी कि अभी हमें दस दिन और चेक करना है। और अगर वीडियो आपने नहीं देखी है तो वहाँ पे आप जाके चेक भी कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे देखेंगे इक्कीसवें दिन हमें कितने ट्रेड मिले थे, इक्कीसवें दिन भी हमें सेम तीन ट्रेड मिले थे और तीन ट्रेड में से देखेंगे तो एक में लॉस हुआ था, यानी कि एक नहीं, एक में प्रॉफिट हुआ था और दो में हमें लॉस हुआ था, ठीक है। तो यहाँ पे देखेंगे यहाँ पे भी हम माइनस थर्टी पे क्लोज हुए इक्कीसवें दिन। बात करेंगे बाईसवें दिन, बाईसवें दिन भी हमें क्या हुआ था, दो ट्रेड मिले थे, ठीक है, तीन ट्रेड नहीं मिले थे। और दोनों ट्रेड में देखेंगे एक में हमने प्रॉफिट बनाया था और एक में हमने लॉस बनाया था, यानी कि हम जीरो पे क्लोज हुए थे। अगर बात करें ट्वेंटी थ्री थर्ड डे की, तो यहाँ पे हमें कितने ट्रेड मिले थे, तो यहाँ पे हमें तीन ट्रेड मिले थे और तीन ट्रेड में से देखेंगे एक में हमने प्लस थर्टी का प्रॉफिट बनाया था और देखेंगे तो माइनस सिक्सटी का हमने यहाँ पे लॉस भी बनाया था, ठीक है। तो यहाँ पे देखेंगे हम फाइनली कितने पॉइंट्स के उस पर क्लोज हुए हैं। अगर आप ट्वेंटी थर्ड डे की बात करें तो एक में प्रॉफिट बनाया और दो में हमने लॉस किया था, ठीक है। तो यहाँ पे देखेंगे तो माइनस थर्टी पे हम यहाँ पे क्लोज हुए, ठीक है। बात करेंगे चौबीसवें दिन की, तो चौबीसवें दिन हमें कितने ट्रेड मिले हैं, एक ट्रेड मिला था सिर्फ, और एक ट्रेड हमें प्लस थर्टी का प्रॉफिट दिया था। तो यहाँ पे हम प्लस थर्टी पे क्लोज हुए थे, ठीक है, ट्वेंटी फोर्थ डे के दिन। और ट्वेंटी फिफ्थ डे की बात करें तो पच्चीसवें दिन हमें कितने ट्रेड मिले थे, यहाँ पे हमें सिर्फ एक ट्रेड मिला था, ठीक है। और एक trade same as it is था, प्लस थर्टी का हमें यहाँ पे प्रॉफिट था, और लास्ट में देखेंगे तो हम यहाँ पे प्लस थर्टी पे क्लोज हुए थे, ठीक है। तो बात करें 21 से 25 दिन, यानी इन पाँच दिन में देखेंगे तो दो ट्रेड में हमने 60 पॉइंट का लॉस किया, दो ट्रेड में हमने 60 पॉइंट का प्रॉफिट बनाया, और एक ट्रेड हमें एक दिन में हमें ट्रेड ही नहीं मिला था, यानी कि हम जीरो पे थे, ठीक है। तो यहाँ पे अगर बात करें इस दिन की, तो यहाँ पे हमने कितने पॉइंट्स का प्रॉफिट बनाया, तो यहाँ पे ना हमें प्रॉफिट हुआ ना ही लॉस हुआ, ठीक है। यहाँ पे हम देखेंगे तो हम यहाँ पे कितने पे क्लोज हुए, जीरो पे, ठीक है, ना प्रॉफिट बना ना ही लॉस बना। अब बात करेंगे हमें टोटल कितने चेक करते हुए हो गए पच्चीस दिन, ठीक है। अब हम बात करेंगे छब्बीसवें दिन हमारा कितना ट्रेड बना था, तो छब्बीसवें दिन हमने ट्रेड दिया था यहाँ पे तीन, तीन ट्रेड में से देखेंगे एक में प्रॉफिट हुआ था, यानी कि एक में हमने प्लस थर्टी का प्रॉफिट बनाया, ठीक है, छब्बीसवें दिन, और दो ट्रेड में हमें माइनस सिक्सटी का लॉस हुआ, ठीक है। तो यहाँ पे देखेंगे फिर से हम माइनस थर्टी पे आ गए। बाकी सत्ताईसवें दिन की बात करें तो सत्ताईसवें दिन में हमें सेम तीन ट्रेड मिले थे, ठीक है। पहले ट्रेड में हमने थर्टी पॉइंट्स का प्रॉफिट बनाया और दूसरे ट्रेड में हमने माइनस सिक्सटी पॉइंट का लॉस बनाया, ठीक है। तो यहाँ पे फिर से हम माइनस थर्टी पॉइंट्स के लॉस में क्लोज हुए, ठीक है। बात करें अट्ठाईसवें दिन की, अट्ठाईसवें दिन को हमें एक ट्रेड मिला, एक ट्रेड में से देखेंगे तो प्रॉफिट नहीं हुआ था, हमें माइनस थर्टी का लॉस हुआ था एक ट्रेड में, ठीक है। तो वापस देखेंगे तो माइनस थर्टी के लॉस में क्लोज हुए। और ट्वेंटी नाइन्थ डे की बात करें तो यहाँ पे हमें दो ट्रेड मिले थे, दो ट्रेड में से देखेंगे एक में हमें प्रॉफिट हुआ था, यानी कि एक में हमने प्लस थर्टी का प्रॉफिट किया और एक में हमने माइनस थर्टी का लॉस किया, यानी कि हम जीरो पे क्लोज हुए थे, ठीक है। और एक दिन मैंने यहाँ पे ट्रेड नहीं किया, बीच में मंडे के दिन शायद से मैंने ट्रेड नहीं किया था, वीडियो नहीं बनाई थी मैंने, तो एक दिन यहाँ पे मिस हो गया। तो बात करें लास्ट फोर डेज की, तो यहाँ पे हम नाइन्टी पॉइंट्स के लॉस पे क्लोज हुए हैं, ठीक है। तो आपने यहाँ पे नोट कर लिया होगा कि हमने कितने कितने पॉइंट्स का बनाया। तो आप स्टार्टिंग का देखोगे, स्टार्टिंग में हमने प्लस वन ट्वेंटी का प्रॉफिट बनाया था पाँच दिन में। उसके बाद पाँच दिन की बात करेंगे तो यहाँ पे हमने कितने पॉइंट्स का बनाया था, तो यहाँ पे हमने कितना पॉइंट्स बनाया था, 90 पॉइंट्स का हमने प्रॉफिट बनाया था और हमने कितना 120 पॉइंट्स का लॉस किया था। तो यानी कि यहाँ पे हम माइनस थर्टी में माइनस थर्टी में क्लोज हुए थे, बराबर है। नाइन्टी पॉइंट्स का हमने प्रॉफिट बनाया था और एक सौ बीस पॉइंट का प्रॉफिट नहीं, नाइन्टी पॉइंट्स का लॉस किया था, एक सौ बीस पॉइंट का प्रॉफिट बनाया था, यानी कि माइनस थर्टी पे हमने क्लोज किया, ठीक है। बाकी तीसरा देखेंगे पाँच दिन का, तो उसमें हमने माइनस थर्टी का लॉस किया, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट फाइव डेज फिर देखेंगे तो हमने क्या किया था, प्लस सिक्सटी का प्रॉफिट बनाया था, ठीक है, पाँच दिन में। फिर नेक्स्ट फाइव डेज देखेंगे तो ना ही हमने प्रॉफिट बनाया था ना ही लॉस, जीरो। फिर वापस चार दिन का देखेंगे तो यहाँ पे हमने माइनस नाइन्टी का लॉस बनाया, ठीक है। अब प्रॉफिट वाले आप देखोगे कितने हो गए, एक सौ बीस यहाँ पे हो गया, सिक्सटी यहाँ पे हो गया, तो कितना हो गया, वन एटी हो गया, यानी प्रॉफिट वाला हमारा कितने पॉइंट्स हो गया, वन एटी पॉइंट्स। लॉस देखेंगे कितने हैं, यहाँ पे थर्टी, यहाँ पे थर्टी, कितने हो गए सिक्सटी, और यहाँ पे नाइन्टी, कितने हो गए नाइन्टी और सिक्सटी कितने हो गए हंड्रेड एंड फिफ्टी। हंड्रेड एंड फिफ्टी हमारा लॉस में है और हंड्रेड एंड एटी पॉइंट्स हमारे प्रॉफिट में है। देखेंगे तो फाइनली हम कितने पॉइंट्स के प्रॉफिट में है, यहाँ पे प्लस प्लस थर्टी पॉइंट्स के प्रॉफिट में है, ठीक है। तो यहाँ पे हमने देखा इतने सारे ट्रेड लिए हैं, ऑलमोस्ट देखेंगे ना अगर आप टोटल मारोगे ना यहाँ पे तो हमें प्लस थर्टी पूरे मतलब तीस दिन में जाके थर्टी पॉइंट्स का प्रॉफिट हुआ। बात करें ब्रोकरेज की तो यहाँ पे ब्रोकरेज हमें कितना लगा होगा, हमने लगभग लगभग सेवेंटी या सेवेंटी वन के आसपास हमने टोटल ट्रेड लिए हैं, ठीक है। तो यहाँ पे अगर बात करें जीरोधा की, जीरोधा में फिफ्टी टू रुपीज़ लगते हैं पर ट्रेड के, मतलब हमने बाई किया और सेल किया, ठीक है। तो लगभग लगभग देखेंगे यहाँ पे हमारा सैंतीस सौ के आसपास सिर्फ और सिर्फ ब्रोकरेज गया होगा, ठीक है। प्रॉफिट हमने किसने कितना बनाया, प्लस थर्टी पॉइंट्स का, ठीक है। ब्रोकरेज आप देख रहे हो कितने कितना बड़ा यहाँ पे देखोगे ब्रोकरेज ही हमारा सबसे ज़्यादा गया है, ठीक है। ये स्ट्रेटजी से ना ही हमें बहुत बड़ा प्रॉफिट हुआ ना ही बहुत बड़ा लॉस हुआ है, बट यहाँ पे जो ब्रोकरेज गया है उसका अमाउंट बहुत बड़ा बहुत ज़्यादा है, ठीक है। क्योंकि पर डे तीन ट्रेड मिल रहे हैं, कभी कभी ऐसा है कि पूरे महीने में एक आध दिन ट्रेड नहीं मिला हो, कभी कभी ऐसा हुआ है कि एक दो दिन में शायद एक ही ट्रेड मिला हो, बट ज़्यादातर देखा गया है तीन ट्रेड हम लिए हैं, ठीक है। तो उस हिसाब से यहाँ पे देखेंगे ये स्ट्रैटेजी प्रॉफिटेबल नहीं है, तो इस स्ट्रैटेजी से हम एक्चुअल मनी से ट्रेड नहीं करने वाले हैं। बात करें फाइव एम ए की, फाइव एम ए को हमें चेक करते हुए बारह दिन हो गए हैं और अभी तक हम इस स्ट्रैटेजी से प्रॉफिट में हैं। तो आगे भी आठ दिन चेक करेंगे और आठ दिन के बाद देखेंगे कि इस स्ट्रैटेजी से अगर हम प्रॉफिटेबल रहेंगे तो हम एक्चुअल मनी से ट्रेड करने वाले हैं। और बाकी नेक्स्ट स्ट्रैटेजी जो हम जो हम सीखने वाले हैं उसकी वीडियो आपको कल इसी चैनल पे मिल जाएगी। I hope ये छोटी सी वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।